हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं हूँ रजट वेल आप देख रहे हैं टेकार जे आज इस प्रिम में हम बात करने वाले हैं रियल्मी के एक बजट स्मार्टफोन की जो कि है C53 यह लगपक 10,000 के क्रीब की प्राइसिंग में आपको मिलेगा और 10,000 के लिए यह काफी सारी अच्छी चीज़ें आपको देता है वैसे बताब हूँ यह एक 4G स्पार्टफोन है मेरे पास जो इसका वैरिंट है वो 6GB और 64GB RAM वाला है और इस फोन को जैसे ही box से आप निकालेंगे सबसे पहली चीज़ जो आपको attract कर लेगी वो है इस फोन का design वैसे आप guess कर सकते हैं कि यह design कैसा दिखता है लेकिन overall अगर मैं बात करूँ तो दो tones आपको मिल जाते हैं उपर की तरफ shiny है नीचे की तरफ matte finish है overall दिखने में phone अच्छा लगता है side में square edges है और आगे display की तरफ अगर आप देखेंगे तो chin जो है वो थोड़ा side bezel से बड़ा है और उपर camera के लिए आपको यहां पर एक water drop notch देखने के लिए मिलती है वैसे बता दूँ यह phone जो है पकड़ने में काफी बड़ा है इसका जो display size है वो 6.74 इंचिस का HD plus display इसमें आपको दिया गया है लेकिन अच्छी चीज़ यह है कि जादा heavy नहीं है काफी light weight है वैसे हमने display size की बात करी तो display की थोड़ी और बात कर देता हूँ यह जो है वो 6.74 इंचिस का HD plus display है जो के 90 Hz refresh rate के साथ आता है यहाँ पर कुछ videos मैं play कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि quality आपको कैसा मिलता है peak brightness की बात करूँ तो यहाँ पर 560 nits की है और टक sampling rate यहाँ पर आपको 180 Hz का दिया गया है वैसे एक speaker का sample मी मैं आपको सुना देता हूँ बता दूंकि single speaker है जो कि नीचे की तरफ आपको मिलता है single speaker की performance यहाँ पर अच्छी है speaker काफी loud है quality में थोड़ा और बहतर वह सकता था लेकिन यह 150% volume वदा speaker आपको दे रखा है तो अगर आप full volume के उपर हैं उसके बाद भी volume अपकी press करते हैं तो आपका 150% ultra volume mode जो है वो enable हो जाता है वैसे इस phone में एक खास feature आपको दिया गया है जो कि mini capsule नाम से आता है पहले भी realme के budget smartphones में एक feature हमने देखा है तो जब भी आप charging के उपर phone को लगाते हैं तब आप देखें के mini capsule आपको एक देखने के लिए मिलेगा जो कि आपको दिखा देगा कि battery जो है वो charge हो रही है और कितने percent charge है ऐसे ही ये कुछ और चीज़ों के लिए काम करता है जिसके data usage जो है वो दिखाता रहेगा उसी के साथ steps अगर आप count कर रहे है फोन के उपर तो वो भी उसका status भी दिखाता रहता है तो कुछ चीज़ों के लिए ये जो mini island है वो काम करतेगा आपका और एक बहुत जरूरी चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि ये जो phone है वो performance oriented नहीं है एक gaming वगारा के लिए आप इसको consider मत कीजेगा इसमें आपको Unisoc का T612 processor मिलता है और वो definitely high-end gaming के लिए नहीं बना है तो मैं बोलुँगा कि budget segment का phone है और normal day-to-day usage के लिए बनाया गया ह उसकी अगर मैं बात करूं तो उसमें मुझे कोई issues देखने के लिए नहीं मिले और उसके लिए Realme ने एक खास चीज इस phone में जो की है इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको Realme UI नहीं मिलता इसमें आपको stock Android दिया गया है तो इसको आप एक unique phone बोल सकते है Realme का जिस मैं इसका थोड़ा और idea देने के लिए वैसे मैंने इस phone के ओपर Geekbench test भी run किया है उसके results आप देख सकते हैं उसी के साथ मैंने इस phone के ओपर CPU throtling test भी run किया है उसका भी 15 minutes का test आप यहां पर देख सकते हैं वैसे एकर cameras आपकी priority है तो यह phone cameras के मामले में आपको disappoint नहीं करेग overall quality के अगर मैं बात करूं तो काफी ज़्यादा अच्छी quality इसमें आपको मिल जाती है details photo में काफी अच्छी है और इसमे especially 2x in sensor zoom वादा option भी दे रखा है basically वो optical zoom नहीं है लेकिन digital zoom से बहतर quality आपको दे देता है even low lighting के अगर मैं बात करूं दोस्तों यह जो 108 megapixel का camera है इस pricing के ल 8 megapixel का है इसकी भी अच्छी lighting के shorts अगर आप देखेंगे तो ठीक ठाक shorts आपके आज आते है even अगर आप portrait mode देखेंगे या HDR mode देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से काम करता है अच्छी lighting में अगर आप low lighting में चल जाते हैं तो again front camera की performance थोड़ी सी average आपको मिलेग लेकिन इस price range के लिए मैं बोलुआ के ठीक है वैसे कुछ important चीज़ों की हमने बात नहीं की तो उसकी भी बात कर देते हैं जैसे के battery की बात करें तो इसमें 5000 mAh की आपको दी गई है physical overview अगर आप phone का देखेंगे तो यहां पर आपको earphone jack भी दे रखा है और type C port के साथ microphone जो य और TV तक expand कर सकते हैं box contents की बात करें तो सारी जरूरी चीज़े आपको मिल जाती है जिसके cover आपको दे रखा है एक screen protector जो है वो आपको pre-applied phone के उपर मिल जाता है उसी के साथ charger है 18 watts का एक type A to type C cable है कुछ booklets है एक SIM trajector pin है और एक चीज़ जो मैं बोलना चाहूंगा जो मैंने इस phone में notice किया और मुझे उतना अच्छा नहीं जगा इस phone में आपको oleophobic putting नहीं मिलती है जिसकी वज़े से display के उपर अगर आप phone को touch करते रहते हैं तो बहुत सारे fingerprint साज आते हैं वैसे side mounted fingerprint sensor यहाँ पर दिया है इस phone में इसकी speed मुझे अच्छी लगी यहाँ पर आप देख देखते हैं कि वो भी कैसे काम करता है तो overall अगर मैं बात करूं दोस्तों यह phone जो है वो कुछ बहुत अच्छी चीज़ें आपको देता है लेकिन कुछ चीजों में थोड़ा सा compromise करता है प्राइस की वेज़े से pricing जो है उसका लखख 10,000 के क्रीप होगा अभी exact pricing मुझे नही जाते हैं इस वीडियो को देखने के आपका बहुत है नहीं है दोस्तों